बिलाई नगर विधायक देविन ज्यादव की गिरफतारी को लेकर राजी भवन रायपूर में नीता प्रतिपक्स डॉक्टर चरंदास महंत की अध्यक्षिता में कॉंग्रेस के सभी विधायकों की बैठक बुलाई गई मंगलवार की सुबह साड़े ग्यारा बजी से कॉंग्रेस कायलाय राजी भवन में हुई इस बैठक के दोरान सरकार को घेदने की रणने की तयार की गई बिलाई नगर विधायक दिविन द्यादव की गिरफतारी की खिलाब कॉंग्रिस पार्टी प्रदेश में माहोल तयार करने की कोशिश में कर रही है बिलाई विधायक देविन यादाव की किरफतारी और प्रशासन के रवये को लेकर नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर चरंडास महंत ने चिंता व्यक्त करते हुए कहा कि सभी कॉंग्रेस जन इस कारवाई का पुर्जोर विरोध करते हैं। कॉंग्रेस की सभी विधायक अपने जिले एवं शेत्र में आंदूलन करेंगे। जल्द ही कॉंग्रेस का विधायक दल राज जिपाल से मुलाकात करेगा। का उप्योग करके बिना एफाई यार दिये बगैर उसकी गिरिपतारी की उससे पूरे विधायक गल में बहुत बड़ी चिंता व्यक्त की गई। कि अगर इस तरह से साई जी की सरकार विधायकों के साथ ब्योहार करेगी तो समान जन्ग के साथ कैसा कैसा ब्योहार हो सकता है। यह इस पुस्त नजर आ रहा है। हम सब लोग दिवेद भाई के साथ थरे हैं। उनके सांस है। उसके साथ किसी प्रकार का अन्याय नहीं होने दिया जाएगा। और जो अन्याय हुआ है हम लोग उसका घट कर मुकाबला करेंगे। एक सांस रहकर मुकाबला करेंगे। और इसी संदर में सभी साथियों ने यह स्विकार किया है कि वो अपने अपने जिलों में वो जाएगे। वहाँ पतकार वार्ता करेंगे और 24 अरिक को हर जिले में ज्यादा से ज्यादा संच्या के साथ इस घटना का बिरोद्ध प्रदर्शन हम लोग करेंगे। विधायकों को वरिष्ट लोगों को प्रस्टेग जिले में प्रेस कांफरेंस करने की हम लोगोंने निवेदन किया है और उन लोगोंने इसे सहर स्विधार किया है और सब लोग ज्यादा से ज्यादा हमारे सतनामी समाज के बीच जिस प्रकार से संप्रताइक सत्भाव विगा को टीस हो रहे हैं उनको से अलग करने कोछेस हो रही है और इस पूरी गटना में झानेरë सको यह बतायागा रहा है कि इसमें कांग्रेस के टार इस सब लोग करेंगे जिला इस्टर पर करेंगे तीन इस तर पर लड़ाई को एक गानुनी इस्टर पर भी कानुन से लड़ेंगे एक घरना की माध्यसे जमीन में लड़ेंगे हम लोग राजपाल टी से मिलने की योधना बना तुके हैं वो जब शहर में आएंगे तो उनसे भी घेट करने के लिए विघाएगी जाएगा संभावता 23 तारिक होई हम लोग समय लेंगे मानने राजपाल में होने से और उनसे भी जाकर भीट करेंगे